हेलो व्हाट्सअप, तो कैसे हो आप सब, स्वागत है आप सभी का एक और न्यू GAMEPLAY VIDEO में। और गाइस आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं ranch simulator. तो गाइस जैसा कि आपको पता होगा पिछली वीडियो में हमने अपने रेंच में बनाया था एक BARN HOUSE, लेकिन यार उसको बनाने में हम इतने बिजी हो गए थे कि हमने अपने पिग्स और हमने अपनी चिकन्स को भी नहीं देखा और खाने पाने की वजह से वे सब मर चुके थे। और यहाँ पे जब मैं भाई साहब BARN HOUSE बना के आया और मैंने देखा कि यार ये क्या हो गया भाई, ये तो सारे पिग्स मर गए थे, तो मुझे यार बड़ा ही दुख हुआ था। लेकिन यार उसके बाद में एक पिग लेकर आया था और उसको हमने अपने BARN HOUSE में रखा ताकि यार अपना जो BARN HOUSE है ना वो यार खाली ना रहे। तो मैं एक पिग लेकर आया था, ये यहाँ पे घूम रहा है और यार ये अकेला घूम रहा है, इसके कोई साथी वाथी नहीं है। तो आज हम लेकर आने वाले हैं कुछ मेल पिग और कुछ फीमेल पिग। तो उससे पहले मैंने अपने जो BARN HOUSE की बाउंड्री बनाई थी ना, तो इसको कर देते हैं रेडी, इनमें लगा देते हैं प्लैंक्स। उसके बाद चलेंगे अपने पिग्स को लेने। तो मैं जल्दी से ये लगा देता हूँ। और भाई साहब प्लैंक्स की तो अपने पास अब कमी नहीं होने वाली, हमारे पास इतने प्लैंक्स भर भर के है ना, बहुत सारे प्लैंक्स है, वो मैं दिखाऊंगा आपको। मैंने बहुत सारे प्लैंक्स बना लिए थे और अपने पास प्लैंक्स की तो अब कमी नहीं होने वाली। तो मैं ये फटाफट से इसको लगा देता हूँ और उसके बाद चलते हैं अपने पिग्स को लेने। तो ऑलमोस्ट मैंने ये पूरी कंप्लीट कर दिया, एक दो प्लैंक बचा है, इसको भी लगा देते हैं फटाफट से। और देखो गाइस अब अपनी जो BARN HOUSE की बाउंड्री है वो हो चुकी है तैयार। और इसके जो अपने BARN HOUSE के गेट है ना, इसको भी अब हम खोल देते हैं ताकि जो अपना पिग्स है ना वो अंदर भी और बाहर भी आसानी से आ जा सके। और यार देखो अपने पास जो प्लैंक्स है ना उसकी तो अब कमी नहीं होने वाली, अपने पास प्लैंक का तो अब भंडार है, भर भर के स्टॉक है हमारे पास। इधर भी देखो यार इतने सारे प्लैंक्स है ना, बहुत सारे प्लैंक्स है। और मैंने इधर भी कुछ प्लैंक्स लगा रखे हैं, तो अपने को अब प्लैंक्स की कमी नहीं होने वाली। तो अब फटाफट से चलते हैं जनरल स्टोर और हम लेकर आने वाले हैं कुछ मेल पिग्स और कुछ फीमेल पिग्स, ताकि हम उनकी ब्रीडिंग करवा सके और हमारे पास बहुत ज्यादा पिग हो सके। तो गाइस मैं आ चुका हूँ जनरल स्टोर और यार अपनी जो गाड़ी है ना वो बहुत ही छोटी है, इसमें सिर्फ दो ही पिग जाएंगे, तो हमको दो तीन चक्कर लगाने पड़ेंगे। तो मैं एक काम करता हूँ, जल्दी से ले लेता हूँ दो पिग, दो मेल पिग ले लेते हैं और जल्दी से करते हैं चेकआउट और फटाफट से चलते हैं अपने रेंच में। तो हमने दो पिग ले लिए और जल्दी से बैठाते हैं इनको गाड़ी में। ठीक है भाई, एक तो आ गया, तू भी आ जा, जल्दी से गाड़ी में बैठ जा। तो चलो गाइस अब फटाफट से चलते हैं अपने रेंच में। तो हम आ चुके हैं अपने रेंच में और मैं चार पिग लेकर आ चुका हूँ और दो मैं पहले छोड़ गया था और दो मैं अब लेकर आ गया हूँ। तो जल्दी से करते हैं ये वाले गेट बंद, क्योंकि यार ये उतरते ही बड़ी जल्दी भागते हैं, तो इनको अब उतार देते हैं फटाफट से और ये वाले गेट खोल देते हैं ताकि ये सारे पिग अब अंदर बाहर आसानी से घूम सके, ताकि ये बाहर की गर्मी और ठंड दोनों का जायका ले सके। तो अब जल्दी से इनके जो खाने पानी के फिल्टर है ना उनको भी फुल कर देते हैं ताकि पिछले पिग्स की तरह ये वाले ना मर जाए। तो इनके खाने पानी के फिल्टर मैं पूरे फुल कर देता हूँ और इनको खिला पिला के बड़ा कर देंगे ताकि हम इनको बेच सके और हमें प्रॉफिट हो सके। और फिर बनाएंगे हम अपना खाने पानी का अनलिमिटेड फिल्टर। उससे क्या होगा, उससे हमें बार बार खाना पानी जनरल स्टोर से लाना ना पड़े और हमारे जो बार्न हाउस के फिल्टर है ना वो ऑटोमेटिक भर जाएंगे और हमारे पैसे कटते रहेंगे। तो मैं इनके फिल्टर जो है फिलहाल अभी भर देता हूँ। तो हम इनको जल्दी से बड़ा कर देंगे और फिर हमारे पास पैसा ही पैसा होगा। तो गाइस जो हमारे पिग का पोर्क था ना वो यार मैं बेचना भूल गया था। तो फाइनली हम आ चुके हैं बेस्ट बर्गर शॉप पे और आज देखते हैं कोई ऑफर चल रहा है क्या। और आज हम बेच देते हैं अपना सारा जो ये जितना भी मीट है इसको बेच देते हैं और देखते हैं कोई ऑफर चल रहा है क्या। और एक डब्बा ये पहले रखा हुआ है और यार 1.6 का ऑफर चल रहा है जो कि ठीक है। और मैं अपना सारा आइटम बेच देता हूं। तो जितना भी हमारा पोर्क था उसके 2304 डॉलर मिल रहे हैं जो कि यार ठीक है। और बाकी बचे हमारे चिकन्स और वाइल्ड मीट, उनके टोटल मिला के चौबीस सौ इकहत्तर डॉलर मिल रहे हैं जो कि यार बहुत ही अच्छा है। तो मैं फटाफट से ये सारा आइटम बेच देता हूं और फिर चलते हैं अपने रेंच में। तो एक बार मैं अपनी मुर्गियों को भी देख लेता हूं। वैसे इनका भी खाना खत्म हो चुका है और इनको खाना डाल देते हैं, लेकिन उससे पहले जो ये अंडे हैं ना इनको उठा लेंगे, क्योंकि अगर हम इनके ऊपर खाना डाल देंगे ना ये सारे फूट जाएंगे। तो मैं इनको उठा लेता हूँ। वैसे हमारे एग भी काफी हो चुके हैं और इनको बेचने चलेंगे और उनसे खरीद के लाएंगे मुर्गियां और कुछ रोस्टर, क्योंकि यार हमारी जो मुर्गियां है ना उनकी भी थोड़ी जनसंख्या बढ़ सके और उनसे भी हमें थोड़ा प्रॉफिट मिल सके। तो मैं इनको भी जल्दी से उठा लेता हूँ और इनका भी खाना डाल देते हैं। वैसे यार हमारा चिकन कूप बहुत ही छोटा है, लेकिन हम अपनी मुर्गियों के लिए भी एक बड़ा सा चिकन कूप बनाएंगे। जैसे हमने अपने पिग्स के लिए एक बड़ा सा बार्न हाउस बनाया है, वैसे ही हम अपनी मुर्गियों के लिए भी एक बड़ा सा चिकन कूप बनाएंगे। लेकिन यार उसके लिए पैसा भी होना जरूरी है जो कि हमें मिलेगा पिग्स से, क्योंकि यार पिग्स में ज्यादा प्रॉफिट होता है। तो हम कुछ पिग्स लाएंगे, उनको बड़ा करेंगे और उनको बेचेंगे और उससे हमें थोड़ा प्रॉफिट मिलेगा और उससे हम थोड़ा अपना जो आगे का प्रोसेस है, अपना जो मतलब कि जैसे मीट बॉल हो गया और जो सॉसेज वगैरह है उसको भी बनाना कंटिन्यू करेंगे। और अपना जो काउस वगैरह है, काउस बुल है, उनका भी जो डेयरी फार्म है उसको भी आगे कंटिन्यू करेंगे, जिससे जो हमारी थोड़ी कमाई होगी और जो हमारा बिजनेस है ना वो थोड़ा ग्रो करेगा। और ये वाली पिगनी काफी बड़ी हो चुकी है और इससे हमें थोड़ा तो प्रॉफिट मिलने वाला है और शायद से ये अभी बच्चे बच्चे भी दे दें। और एक काम करता हूँ मैं ना ये वाले गेट बंद कर देता हूँ, क्योंकि यार बाहर बहुत सर्दी हो रही है और अगर ये ठंड की वजह से मर गए ना तो यार मुझे बहुत नुकसान होने वाला है। तो मैं जल्दी से ये वाले गेट बंद कर देता हूँ। तो चलो गाइस आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को कर देना सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना मत भूलना, क्योंकि अगली वीडियो होने वाली है कमाल की, क्योंकि उसमें हम बनाने वाले हैं अपने रेंच का फ्रंट गेट जो कि यार बहुत ही मस्त होने वाला है। तो अगली वीडियो देखना बिल्कुल भी मत भूलना। तो मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।